नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Rajasthan Scholarship में। दोस्तों, आज के इस विडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan Uttar Matric Scholarship और मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा स्कॉलरशिप के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप राजस्थान के मूल निवासी हैं और वर्तमान में अपनी स्कूल या कॉलेज की पढ़ाई कर रहे हैं और स्कूल या कॉलेज में एडमिशन के दौरान आपने जो फीस वहाँ पर भरी है और उस फीस को स्कॉलरशिप के रूप में आप आप वापस पाना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो मेरा आपसे निवेदन है कि अगर आप सच में स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक पूरा कंप्लीट ज़रूर देखें, ताकि इस एक ही वीडियो में आपको Rajasthan Scholarship की संपूर्ण जानकारी मिल सके। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को ऑल प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों, आपको यहाँ पर स्कॉलरशिप प्राप्त करने के लिए मुख्य पाँच पॉइंट पर ध्यान रखना है। दोस्तों, बात करें सबसे पहले पॉइंट की तो वो है डॉक्यूमेंट अपलोड, यानी कि राजस्थान सरकार की किसी भी प्रकार की छात्रवृत्ति योजना का लाभ लेने के लिए दोस्तों जन आधार कार्ड में जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड होना अनिवार्य कर दिया गया है। तो दोस्तों, स्कॉलरशिप का लाभ लेने के लिए आपके परिवार का जो जन आधार कार्ड है और उस जन आधार कार्ड में परिवार के जितने भी सदस्य हैं, मेंबर हैं, उन सभी सदस्यों के डॉक्यूमेंट आपके जन आधार कार्ड में अपलोड या अपडेट होना अनिवार्य कर दिया गया है। तो दोस्तों, अगर आपके जन आधार कार्ड में कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं है तो आज ही अपने नज़दीकी किसी भी ई मित्र या सीएससी सेंटर पर जाकर है जो अपलोड करवा लें। चलिए अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की। तो दूसरा पॉइंट है जन आधार अपडेट। दोस्तों, जन आधार कार्ड में परिवार के सभी डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद आपको अपने जन आधार कार्ड में पारिवारिक वार्षिक आय को अपडेट करना होगा और ये इनकम अपडेट भी परिवार के सभी सदस्यों की करनी होगी। इसके साथ जो स्टूडेंट स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर रहे हैं उनकी खुद की जो इनकम है वहाँ पर जीरो यानी शून्य भरनी है, क्योंकि अभी आप एक स्टूडेंट हैं और फिलहाल आपकी कोई भी इनकम यह है जो सोर्स नहीं है। इसके अलावा परिवार में जो सदस्य जितना कमाते हैं यानी जो भी इनकम लाते हैं या जो भी काम करते हैं उनकी वहाँ जो वास्तविक इनकम है उसको ही वहाँ पर आपको उनके फॉर्म में फिल करना है। साथ ही जिस किसी के नाम का भी आपने परिवार में आपने आय प्रमाण पत्र बनवा रखा है उसको भी जन आधार कार्ड में दोस्तों अपलोड करना होगा। दोस्तों, वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है, लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको मैं विश्वास दिलाता हूं कि स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए दोस्तों, दूसरे पॉइंट में इनकम को अपडेट करने के बाद आपकी जो भी पर्सनल डिटेल है, मान लो आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ जो भी है, आप उसको भी है जो अपडेट कर सकते हैं, जिसमें आपका मान लो मोबाइल नंबर है, आपकी ईमेल आईडी है, साथ ही आप क्या काम करते हैं, व्यवसाय, इसके अलावा आपकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, डिटेल है, उसको आप है जो अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद आपको अपने जन आधार कार्ड में अपने जाति प्रमाण पत्र व मूल निवास को है जो अभी हाल ही में जन आधार पोर्टल अपडेट होने के बाद एक नया सिस्टम जुड़ा है ऑफलाइन सीडिंग, तो उस ऑप्शन में जाकर वहाँ पर है जो वेरीफाई करके अपडेट कर सकते हैं, ताकि स्कॉलरशिप फॉर्म भरते समय है जो समाज कल्याण पोर्टल द्वारा डायरेक्ट वेरीफाई किए जाएंगे। ठीक है, यानी कि आपके जाति, मूल और अन्य प्रमाण पत्र हैं वो पोर्टल के द्वारा जन आधार कार्ड से ऑटोमेटिकली वेरीफाई करके ले लिए जाएंगे। इसके बाद इस अपडेट में आपको दोस्तों एक विशेष ध्यान रखना है कि जो भी स्टूडेंट स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर रहे हैं उनकी बैंकिंग डिटेल जो कि नए वाले आईएफएससी कोड के साथ जन आधार कार्ड में अपडेट जरूर करना है, क्योंकि दोस्तों स्कॉलरशिप की राशि है वो डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के जरिए आपके बैंक अकाउंट में भेजी जाएगी। तो यहाँ तक बात हो गई जन आधार अपडेट की। चलिए अब बात करते हैं तीन नंबर यानी कि तीसरे और महत्वपूर्ण पॉइंट की, स्कॉलरशिप फॉर्म को फिल करना। दोस्तों जन आधार कार्ड को कंप्लीट रूप से अपडेट करने के बाद आपको समाज कल्याण विभाग की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यानी कि S J E dot Rajasthan dot G O V dot in यानी कि सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट, उसमें S S O I D के जरिए है जो आपको लॉगिन हो जाना है। और लॉगिन होने के बाद वहाँ पर आपको जिस भी ईयर के लिए, मान लो जिस भी साल में आप स्कॉलरशिप के लिए आवेदन करना चाहते हैं, फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, तो वहाँ पर आपको न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करके सही डिटेल भरकर अपने फॉर्म को है जो फिल कर देना है। ठीक है, यहाँ पर आपको जिस भी कॉलेज इंस्टीट्यूट में जितनी फीस आपने भरी है उसकी दोस्तों यहाँ पर आप ध्यान रखना विशेष तौर से कि आपकी जो मदवार मूल रसीद है जो कि रंगीन होनी चाहिए और उसको वहाँ पर साफ स्कैन करके अच्छे से अपलोड करना है। ठीक है, और मदवार फीस में आपकी सारी डिटेल आ जाती है, जिसमें कि आपकी हॉस्टल फीस हो गई, आपकी लाइब्रेरी फीस हो गई, जो भी है मदवार में जितनी भी फीस है वो आएगी। और जो आप मदवार की फीस जितनी फीस उसमें होगी ये आपको स्कॉलरशिप के रूप में वापस मिलेगी, तो उसको आप अच्छे से स्कैन करके अपलोड करना है ताकि इसके रिगार्डिंग कोई भी है जो समस्या ना हो। उसके बाद प्रीवियस मार्कशीट यानी कि जो भी पिछले ईयर की मार्कशीट है और अदर डॉक्यूमेंट वेरीफाई करके आपको फॉर्म को सबमिट कर देना है। दोस्तों इस प्रकार आपका फॉर्म है जो फिलअप हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं चार नंबर पॉइंट की, तो वो है ऑब्जेक्शन को क्लियर करना। तो जैसे ही दोस्तों आप अपना फॉर्म है जो कंप्लीट रूप से भरने के बाद सबमिट करोगे, उसके बाद आपका फॉर्म जाता है, यानी कि आपकी जो भी आपने जिस भी कॉलेज में आपने एडमिशन लिया हुआ है आपके संबंधित कॉलेज में, यानी कि कॉलेज लेवल पर। ठीक है, और ये फर्स्ट लेवल होता है। कोई भी स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने के बाद आपका जो भी फॉर्म है वो जाता है कॉलेज लेवल पर, और मान लो वहाँ से कॉलेज लेवल में आपका फॉर्म चेक होता है और मान लो बाई मिस्टेक कोई गलती आपसे फॉर्म भरते समय रह जाती है, तो कॉलेज लेवल से आपको उस गलती में सुधार करने के लिए एक ऑब्जेक्शन दिया जाएगा। ठीक है, तो मान लो अगर आपके पास ऑब्जेक्शन आ जाता है, यानी कि आपने फीस की जो मूल मदवार रसीद है वो आपने सही स्कैन नहीं की है, तो इसके रिगार्डिंग आपके पास मान लो ऑब्जेक्शन आ गया, तो उसको क्या है आप अच्छे से वापस स्कैन करके तीस दिन के अंदर यानी कि एक महीने के अंदर अंदर है जो वापस से अपलोड करके उसको उस ऑब्जेक्शन को क्लियर करना होगा। और फिर जैसे ही आप ऑब्जेक्शन क्लियर कर लेंगे तब आपका फॉर्म वापस जाएगा कॉलेज लेवल पर, और वहाँ से इस बार फॉर्म को अप्रूव कर दिया जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं आखिरी पॉइंट की, तो वो है स्कॉलरशिप कब आती है। यानी कि आपने फॉर्म भर दिया कंप्लीट रूप से और मान लो ऑब्जेक्शन आ गया तो उसको भी आपने क्लियर कर लिया। अब दोस्तों आपके मन में सवाल होता है कि आखिर हमारी जो स्कॉलरशिप है वो कब तक आएगी। तो दोस्तों जो मैंने ऊपर के चार पॉइंट बताए हैं, अगर इस प्रकार से आप Steps को Follow करते हैं तो उसके बाद आपका फॉर्म डीएलओ यानी कि संबंधित जिला कार्यालय से में जाएगा और आपका फॉर्म अप्रूव्ड कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों पेमेंट सैंक्शन होगा और आपकी स्कॉलरशिप है जो स्कॉलरशिप का जितना भी अमाउंट है उसका बिल जनरेट होगा। दोस्तों यहाँ आपको दो से तीन महीने का है जो इससे भी अधिक का समय लग सकता है, यानी कि जो आपकी स्कॉलरशिप है आने में। तो बिल जनरेट होने के बाद जब विभाग में बजट उपलब्ध होता है, यहाँ पर आप एक बात ध्यान रखना कि समाज कल्याण छात्रवृत्ति का जो पहला बजट आता है वो मार्च महीने में लगभग आ जाता है। तो जैसे ही दोस्तों बजट आता है तब जिन स्टूडेंट के बिल जनरेट हो रखे हैं सबसे पहले यहाँ पर उनकी स्कॉलरशिप है जो डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती है, यानी कि उनके अकाउंट में डाल दी जाती है। और जैसे जैसे बिल जनरेट होते रहते हैं वैसे वैसे ये स्कॉलरशिप है जो डिस्ट्रीब्यूट होती रहती है। और बजट पूरा होने पर जो स्टूडेंट मान लो शेष रह जाते हैं, बाकी रह जाते हैं, किसी ने मान लो ऑब्जेक्शन टाइम पर क्लियर नहीं किया या जिसने लास्ट में फॉर्म भरा हो, तो उनको दोस्तों वो बाकी रह जाते हैं, उनको अगले उपलब्ध बजट में है जो स्कॉलरशिप है डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। तो अगर आप सच में स्कॉलरशिप प्राप्त करना चाहते हैं जल्दी से बिना किसी दिक्कत के, तो जो मैंने इस वीडियो के अंदर जो भी Steps बताए हैं उनको आप अच्छे से Follow ज़रूर करें, जिससे क्या होगा कि आपकी स्कॉलरशिप बिना किसी दिक्कत के पहले बजट में ही डिस्ट्रीब्यूट हो सके। इसके अलावा आपको स्कॉलरशिप फॉर्म भरने से लेकर डिस्ट्रीब्यूट होने तक किसी भी प्रकार की मान लो परेशानी आ रही है, समस्या आ रही है या कोई डाउट्स है, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, आपकी समस्या का है जो समाधान किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ स्कॉलरशिप प्राप्त करने की पूरी प्रोसेस आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके शेयर ज़रूर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन ऑल प्रेस करें। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.